जल्द होगा बर्खा इंद्रे नील का डिवॉस अक्टरिस ने बताया इससे सबसे टफ डिसिजिन एक समय ऐसा था जब बर्खा सेंगुपता और इंद्रे नील सेंगुपता का नाम बेस्ट कपल स्के लिस्ट में शुमार था उनकी प्यार भरी केमिस्ट्री ने फैंस का दिल खुशी से भर दिया था हाला कि साल 2021 से वो साथ नहीं है शादी के 13 साल बाद कपल ने अपनी राश से तो अलग कर लिये वही अब आक्टरिस बर्खानी डिवॉस को लेकर बात की है इटाइम्स को दियेगा इंटर्व्यू में बर्खानी डिवॉस को लेकर कहा हाँ हमारा डिवॉस जल्थ होगा ये मेरे सिंदगी का सबसे टफ डिसिजन है डिवॉस का रीजन तो बर्खानी नहीं बताया लेकिन अक्टरिस ने कहा कि मैं सिंगल मदर हूँ और मेरी प्रियोरिटी मायरा है काम की बात करू तो मैं ODT वर्ल में इंट्रस्टिंग प्रोजेक्ट्स कर रही हूँ वही रिपोर्ट्स के मताबिक अक्टरिस किसी और के प्यार में पढ़ गई है कहा जा रहा है कि 43 साल की बर्खा को अक्टर प्रिडूसर आशिश शर्मा से मोहबत हो गई है दोनों कुछ समय से एक दूसरे को डेट भी कर रहे हैं हालाकि इस पर दोनों के तरफ से कोई भी रियाक्शन नहीं आया है आपका क्या कहना है इस खबर को लेकर बताईए हमें कॉमेंट सेक्शन में आपका कर दो लाइक फोलो और शब्सक्राइब टेली मसाला ओन फेस्बूक इंस्टग्राम और यूटूब